दोस्तों बात करने वाले हैं नवल डॉकयार्ड मुंबई में जो है अप्रेंटिसशिप की भर्ती निकाली गई है और इसका आवेदन जो है 23 अप्रैल से शुरू होने वाला है। 23 अप्रैल को हम एक वीडियो लेकर आएंगे कैसे इसमें फॉर्म को अप्लाई करना है। इससे पहले ये वैकेंसी जो है 16 मार्च को जारी हुआ था, लेकिन किसी कारणवश से डिले हो गया था और पोस्टपोन्ड हो गया था। फिलहाल उसी वैकेंसी को जो है दोबारा से यहाँ पे जो है जारी कर दिया गया है और इसमें आप देखेंगे मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट्स फॉर्म को अप्लाई करेंगे। अगर आप आईटीआई क्वालिफाई है तो भी फॉर्म भर सकते हैं और फ्रेशर कैंडिडेट्स भी यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत ही शानदार अपॉर्चुनिटी है। इसमें आपका रिटन एग्जाम के बेस पे जो है सिलेक्शन होता है और आपको जो काम करने का मौका मिल रहा है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कहाँ काम करने का मिल रहा है, नवल डॉकयार्ड मुंबई में काम करने को मिल रहा है। तो आइए जानते हैं इस भर्ती की संपूर्ण जानकारी, Selection Process, Age Limit, इसके अलावा किस प्रकार के ये जो है ट्रेनिंग होता है, क्या होता है, सब चीज़ हम यहाँ पे बात करेंगे। इसके क्या बेनिफिट्स हैं, सब चीज़ हम यहाँ पे आपको बताने वाले हैं। देखिए सबसे पहले समझते हैं कि इसका जो है ऑनलाइन आवेदन जो है होने वाला है। ये देख सकते हैं इस वेबसाइट से, यहाँ पे इन्होंने ऑलरेडी Notification, ये Notification है। अगर आप Notification डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैंने जो है आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है, इस Notification को आप डाउनलोड कर सकते हैं। आपको जो है ना इस वेबसाइट से फॉर्म को अप्लाई करना है। 23 अप्रैल से आवेदन स्टार्ट हो जाएगा। हम 23 तारीख को एक अलग से वीडियो लेकर आएंगे भी कि कैसे आपको फॉर्म को भरना है। 301 पदों पे टोटल यहाँ पे जो है वैकेंसी रहने वाली है, जिसमें आप देखेंगे यहाँ बताया गया है कि एलिजिबल आईटीआई ट्रेड, मतलब या कि अगर आप इलेक्ट्रीशियन से आईटीआई किए हैं तो आप इस वाले ट्रेड के लिए फॉर्म को अप्लाई करेंगे। और ये सब जो है 1 ईयर का ट्रेनिंग होता है। इसमें आप देखेंगे नंबर ऑफ वैकेंसी भी दिया हुआ है। फीटर में देखेंगे आपका जो है 50 पद है, तो अगर आपने आईटीआई कर रखा है फीटर से तो फॉर्म को भरेंगे। Foundry man, mechanic diesel, instrumentation mechanic, machinist, इस तरह से आप पेंटर, देख रहे हैं ना, तो इस तरह से आप देखेंगे तो इतने 20 तरह के पदों पर भर्ती है। इसके अलावा 2 इयर्स की वैकेंसी फ्रेशर के लिए, मतलब क्या कि इसमें आपको आईटीआई नहीं चाहिए, सिर्फ आप 8वीं पास हैं तो रीगर वाले पद पे फॉर्म भर सकते हैं, 12 पद हैं। इसकी वजह से फोर्गर एंड हीट थिएटर की वैकेंसी है, जिसमें आपको 10वीं पास बोला गया, फ्रेशर आप सिर्फ 10वीं पास हैं तो आप इसके लिए फॉर्म को अप्लाई करेंगे, इसमें एक पद है। तो इस तरह से आप देखेंगे फ्रेशर के लिए 2 पद आपके रहने वाले हैं। बाकी अगर कोई आईटीआई कर रखा हुआ है, जिस भी ट्रेड से फॉर्म भरना चाहते हैं, उसके लिए 20 प्रकार के पद हैं। और टोटल यहाँ पे इस तरह से 301 पदों पर ये जो है अप्रेंटिसशिप की भर्ती जो है निकाली गई है। अब देखिए, अब समझाते हैं आपको अप्रेंटिसशिप होता क्या है। देखिए इसमें आपको ना एक साल के लिए ट्रेनिंग मिलता है, जैसे यहाँ पे इस सब ट्रेड के लिए एक साल की ट्रेनिंग है और आप देखेंगे नीचे इस सब ट्रेड के लिए 2 साल की ट्रेनिंग है। अब इसमें क्या होता है ना कि आप सीखते हैं काम को। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इसमें ज्वाइन होते हैं तो आपको ट्रेनिंग मिलता है और जब आपका कंप्लीट हो जाता है ना 1 साल या 2 साल, तो आपको एक सर्टिफिकेट मिलता है। उस सर्टिफिकेट को आप कहीं भी दिखाते हैं कि हमने जो है यहाँ पे अप्रेंटिसशिप का काम किया हुआ है, तो आपको जो है ना बहुत ज़्यादा प्रीफ्रेंस मिल जाता है। या और कोई भी गवर्नमेंट जॉब आती है और आप उसमें दर्शाते हैं कि मैंने अप्रेंटिसशिप कर रखा हुआ है, जैसे अभी रेलवे ग्रुप डी की एल वन की वैकेंसी आएगी लेवल 1 की, तो उसमें भी आपको यहाँ पे प्रीफरेंस मिल जाता है कि हाँ आपने अप्रेंटिसशिप किया हुआ है इस ट्रेड से, इस जगह पे, तो वो आपके बहुत ही फ़ायदेमंद हो जाते हैं, आपको छूट मिल जाता है बहुत सारी चीज़ें के ऊपर। या कभी-कभी इंडियन नेवी जो है ना वैकेंसी निकालती है और बताती है कि हमें जो है सिर्फ और सिर्फ अप्रेंटिसशिप कैंडिडेट्स ही चाहिए, तो अगर अप्रेंटिसशिप आप किए रहेंगे तभी आप एलिजिबल होंगे। तो ऐसे कई बार इंडियन नेवी वैकेंसी निकालती है। तो ये होता है बेनिफिट्स इसका करने का। और देखिए ये जो एक साल की ट्रेनिंग होगी ना, इस बीच आपको स्टाइपन भी मिलता है। आठ हज़ार से लेकर बारह हज़ार के बीच आपका स्टाइपन यहाँ पे मिलता है। डिपेंड करता है कि आप कहाँ काम कर रहे हैं। अगर हम बात करें नवल डॉकयार्ड मुंबई की, तो इसमें आपको जो है स्टार्टिंग हो सकता है कि दस हज़ार से आपका जो स्टाइपन यहाँ पे मिलेगा। अब इस दस हज़ार में आपके खर्चे निकल जाएंगे, लेकिन आप सेविंग नहीं कर पाइएगा। बट आपको हाँ ट्रेनिंग जो मिलेगा वो आपको आगे भविष्य के लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। इसी तरह से इसमें भी आपको स्टाइपन मिलेगा जो दो साल की ट्रेनिंग होगी। तो सबका यहाँ पे स्टाइपन मिलता है, समझ गए ना। तो ये इसका बेनिफिट्स होता है, ये इसको अप्रेंटिसशिप बोलते हैं। Qualification की बात करें, देखिए यहाँ पे मैं ऑलरेडी बता ही दिया, अगर कोई आईटीआई ट्रेड से किया हुआ है, एनसीवीटी एससीवीटी दोनों चलेगा, पास होना चाहिए। और नॉन आईटीआई में देखेंगे आपका रिगर के लिए आठवीं पास और फॉर्गर हीट थ्रेटर के लिए मैट्रिक पास चाहिए। यहाँ देखिए लिखा हुआ है परसेंटेज बस पास होना चाहिए, कोई परसेंटेज की रिक्वायरमेंट यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे एज की बात की गई है तो मिनिमम एज चौदह वर्ष रखा गया है। इसके अलावा आप देखेंगे अठारह ईयर्स भी यहाँ पे रखा हुआ है अकॉर्डिंग टू अप्रेंटिसशिप एक्ट उन्नीस सौ इकसठ के अकॉर्डिंग। तो ये आपका Age Limit रखा गया है। इसमें फिजिकल स्टैंडर्ड भी होगा क्योंकि थोड़ा सा ये जो है डिफेंस फील्ड में आ जाता है, जहाज़ वगैरह का काम करती है, तो इसमें हाइट कम से कम 150 सेंटीमीटर आपका होना चाहिए और वजन जो है 45 केजी से कम नहीं होना चाहिए। चेस्ट आपको पाँच सेंटीमीटर फुलाने आना चाहिए, आँख का जो साइट होना चाहिए बिल्कुल सही करेक्ट होना चाहिए। तो ये थोड़ा सा फिजिकल यहाँ पे ये लोग देते हैं, लिखते हैं आपका फिजिकल थोड़ा बहुत अच्छे से आप लोग मेजरमेंट करते हैं लोग। फिर अगर आप प्रीवियस कहीं ट्रेनिंग ले चुके हैं अप्रेंटिसशिप का तो आप जो है एलिजिबल नहीं है फॉर्म भरने के लिए। ये देखिए स्टाइपन का यहाँ पे इन्होंने बात किया हुआ है कि जो भी यहाँ पे स्टाइपन होता है रूल्स अकॉर्डिंग इंडिया का, उसके अकॉर्डिंग आपको हर मंथ स्टाइपन यहाँ पे दिया जाएगा। Selection Process की बात करें, सबसे पहले आप जो है शॉर्ट लिस्ट होंगे। शॉर्ट लिस्ट होने के बाद से आपको रिटन एग्जाम होगा। शॉर्ट लिस्ट होने का प्रोसेस क्या है ये समझा देते हैं आपको। देखिए अगर कोई आईटीआई ट्रेड से फॉर्म भरना चाहता है तो उनके जो आईटीआई में परसेंटेज है उसके बेस पे आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। अब इसमें आपका जितना अच्छा परसेंटेज रहेगा आईटीआई में ना, वो डिपेंड करता है कि हाँ आप सिलेक्टेड होंगे कि नहीं सिलेक्ट होंगे। तो आईटीआई में जो आपका परसेंटेज है ना उसके बेस पे आप लोग आप लोग को क्या होगा, सिलेक्शन होगा और उसके बाद आपका जो है रिटन एग्जाम होगा, ठीक है ना। और इसी तरह से आप देखेंगे नॉन आईटीआई ट्रेड से जो भी कैंडिडेट्स फॉर्म भरेंगे उनका भी परसेंटेज ही देखा जाएगा, आठवीं में और दसवीं में क्या परसेंटेज है उसके बेस पे आपका शॉर्टलिस्ट करे जाएंगे। शॉर्टलिस्ट हो जाने के बाद आपको जो है ईमेल पे आएगा जानकारी कि आपका जो है एडमिट कार्ड जारी हो गया है, आप जो है रिटन एग्जाम के लिए अपीयर होइए। रिटन एग्जाम जो है होता है फ्रेंड्स ओएमआर बेस पे, जिसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें जनरल साइंस के पैंतीस, मैथमेटिक्स के आपका जो है पैंतीस, जनरल अवेयरनेस के देखेंगे तो तीस क्वेश्चंस रहते हैं। कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होता है, दो घंटे का आपका एग्जाम होता है। हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको एग्जाम यहाँ पे कंडक्ट करे जाते हैं। और यहाँ पे सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन बोला गया कि मुंबई में आपका एग्जाम सेंटर रहेगा। मई जून 2024 में आपका एग्जाम सेंटर हेल्ड होने वाला है।
तो ये इसका फ्रेंड जो है Selection Process रहता है। अब यहाँ पे देखें, इसके बाद इंटरव्यू आपका होता है। पहले तो प्रोविजनल मेरिट लिस्ट जारी होगा, जब आप ये एग्जाम दे देंगे उसके बाद से इंटरव्यू होगा, फिर आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद से ओरल टेस्ट होगा। जिस भी मतलब ट्रेड से आप फॉर्म भरेंगे उसमें थोड़ा बहुत आपके टेस्ट लिए जाएंगे, उसके बाद आपका फाइनल मेरिट लिस्ट यहाँ पे तैयार होने वाला है। तो ये इसका पूरा Selection Process है फ्रेंड्स। इसकी वजह से लास्ट में आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा और आपकी ट्रेनिंग जो है जुलाई या अगस्त 2024 में स्टार्ट हो जाएगी। तो ये सारे चीज़ें फ्रेंड्स आपको जो यहाँ पे बताए गए हैं। इसमें कोई आपको ट्रेवल अलाउंसेंस वगैरह आपको नहीं दिए जाएंगे। रिटन एग्जाम के लिए, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए आपको सारे अपने एक्सपेंशन, अपने ट्रेवल खर्चे से जो है जाना होगा एग्जाम सेंटर पे। कोई भी बोर्डिंग या लॉजिंग के लिए आपको पैसे नहीं मिलने वाले हैं। तो ये सब आप अपना व्यवस्था देखिएगा कि मुंबई कैसे जाएंगे, कैसे एग्जाम देंगे। अब बताया गया कि कब से कब तक फॉर्म भरे जाएंगे, तो 21 दिन बोला गया है, जिस दिन रोजगार समाचार में इसका नोटिस आएगा। तो इसी वीकेंड में आपका रोजगार समाचार में नोटिस इसका आ जाएगा फ्रेंड्स, और आप लोग फॉर्म को अप्लाई करेंगे। 23 तारीख से इसका आवेदन जो है स्टार्ट हो जाएंगे। वाइट बैकग्राउंड फोटोग्राफ आपको बोला गया है अपलोड करने के लिए। 10वीं का marksheet, date of birth proof के तौर पे आपको लगेंगे। 8वीं क्लास का मार्कशीट लगेगा अगर आप 8वीं वाले पद के लिए फॉर्म भरते हैं तो, वेयर अप्लीकेबल लिखा हुआ है। आईटीआई मार्कशीट लगेगा अगर आप अप्लीकेबल है तो। और एससी एसटी ओबीसी से आते हैं तो अपना जो है जाति प्रमाण पत्र, और ओबीसी के लिए यहाँ पे नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे देना होगा। विकलांग है तो विकलांग सर्टिफिकेट, और अगर आप जो है आर्म फोर्स के पर्सनल है, एक्स सर्विसमैन का पर्सनल है तो उसका जो है सर्टिफिकेट आप देंगे। आधार, पेन, पासपोर्ट, कोई एक जो है any other identification proof, यानी आईडी प्रूफ आपको देना होगा 200 के बी से कम। ये फॉर्म भरने से पहले ये सब डॉक्यूमेंट्स आपको लगने वाले हैं, तो ये सब डॉक्यूमेंट्स आप ले लीजिएगा। आधार कार्ड जो है कंपलसरी है, आधार कार्ड भी लगेगा। और latest self photograph and photograph of other documents, ये सब भी आपको यहाँ पे लिखा हुआ है। टेकन फ्रॉम मोबाइल या camera and uploaded are not acceptable, तो आपको स्कैन करके ही आपको अपलोड करना है। जो स्कैनर होता है मोबाइल से खींच के अपलोड करिएगा, ये एक्सेप्ट नहीं करा जाएगा। ये सबसे बड़ी बात यहाँ पे लिखी हुई है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना, साइबर कैफे में जाके उसको स्कैन करके, प्रिंटर होता है, प्रिंटर से स्कैन करके यहाँ पे जो है वो लगाते हैं, तो ये वाला वैलिड होगा। अगर आप मोबाइल से खींच के और उसको आप लगाते हैं तो वो वैलिड नहीं होने वाला है। तो यहाँ पे ऑलरेडी ये चीज़ लिखा हुआ है और पहचान में आ भी, आ भी जाता है कि मोबाइल से खींचा गया है कि स्कैन किया गया है, तो ये विशेष ध्यान देना है आपको, वरना आपका फॉर्म पहले ही रिजेक्ट हो जाएगा। तो इसी वेबसाइट से आपको ऑनलाइन मोड में ही फॉर्म को अप्लाई करना है। जिससे आवेदन स्टार्ट होगा हम प्रॉपर एक वीडियो लेकर आएंगे आपको। आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आया होगा इस अप्रेंटिसशिप भर्ती के बारे में। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, comment है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।